हेलो माइ फ्रेंड्स कैसे हो आप सभी उमीद करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे मैं चंद्रकाश और आप देखना शुरू कर चुके हैं अपना यूटिव चैनल फिल्मी रडर दोस्तों मैं आपको नहीं नहीं जगे पर ले जा रहा हूं नहीं फिल्मों की लोकेशन दिखा रहा हूं दोस्तों आजकी वीडियो भी बेहद ही खास होने वाली है क्योंकि इस वीडियो के अंदर में आपको दिखाने वाला हूं सन 1986 में फिल्म आई थी नगिना और उस मुवी के अंदर में मुख्य भूमिका में नजर आये थे श्रीद किल याद कुछ और रहता नहीं एक बस आपके याद आने के बाद तो दोस्तों ये एक waterfall पे इस scene को shoot किया जाता है और बहुत से comment मेरे को आए थे तो आज इस location पर मैं जाने वाला हूँ और ये वीडियो आपको दिखाने वाला हूँ जाने से पहले मैं आपको इस location के बारे में बता जेता हूँ ये जो जगे है तमिल नाडु राज्ये के ऊटी शहर से लगबख 20 किलोमेटर के दूरी पर इस्तित है प्राइक्रा वाटर फॉल्स जो की पाइक्रा रीवर भी आप कह सकते हैं पाइक्रा रीवर से होती भी जाती ह तो वहीं ये वाटर फॉल्स है तो वहां पर ही इस फिल्म के गाने को शूट किया गया था और दोस्तों एक जानकारी मैं आपको देना चाहूंगा इसी वीडियो के अंदर में मैं आपको सन 1986 में फिल्म आई थी जाबाज जिसमें मुख्य भूमिका में नजर आये थे अनिल जो गाना है वो भी यहीं पर ही शूट हुआ था और अस्ती के दशक में बहुत से गाने या पर शूट हुए तो आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा वीडियो अच्छा लगए वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर यदि आप हमारे पहली बाविजिट कर रहे हैं तो चैनल को जोड़ से सब्सक्राइब कर देना क्योंकि ऐसी ही इंफर्मेटिव वीडियो समा आपके लिए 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 रहते हैं तो चलिए बीना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं यूज आर्लोपने प्राहाइबे लिए错 na मंड़ कर दो, बड़ाईबे लिए ऴर्मेट चाहा हैं तो, यूज ए देरी के हैना उता हैं । तो दोस्तो यह पाइकरा वा catastrophile है आप देख सकते हैं फिल्म के जो समी लिए गे हैं बैसे कि यह इसे लिए गें वार आप मैच करके ले ने सकता है ük मेंग आप मैंच करके ले इसे जगे को फिल्म के अंदर में दिखाया गया है देख लिजिए आप यही जगह है और यह बेशिकली जंगली एरिया है यहाँ पर आप देख सकते हैं पाइकरा वाटरफॉल दिख रहा है आपको और इसी जगह पर फिल्म के अंदर में डांस करते हैं एक्टर्स यहाँ देख लीजिए यहाँ पर पानी बेह रहा है और इसी और नगेना फिल्म के अंदर में जो दिखाये गया है, लोकेशनulaCrânा अग्जैक्ली यही है, नगीना फिल्म के अंदर में इस जगए को दिखाया है, और बहुत सारी फिल्मो गी शूटिंग इस जगह पर हो चुकी है, दोस्तों यहां इस जगह पर बहुत से फिल्मे शूट हो चुकी है साउथ की भी बहुत से फिल में यहां पर शूट हो चुकी है और ऐसा लगता नहीं है कि यह जगह मतलब भारत के अंदर ही है मतलब ऐसा लग रहा होगा आपको कि कई भारत से बाहर में आगया हूं मतलब हमारे भारत देश से पर ऐसा नहीं है यह हमारे भारत अंदर में यहां पर घूम भी सकते हैं तो देख लीजिए दोस्तों नगीना फिल्म के अंदर में जो लोकेशन दिखाई गई है वह यही लोकेशन है इसी जगह पर गाना आता है आज कल याद कुछ और रहता नहीं इक बस आपके याद आने के बाद इसी जगह को दिखाए गया फिल्म के अंदर में दोस्तों आप देख सकते हैं अभी मैं जो फिल्म की लोकेशन है इसके दूसरी और आ चुका हूं और यहां पर आप देख सकते हैं इस जगह पर जो श्री देवी होती है फिल्म के अंदर में जो गाने में श्री देवी जी होत आज कल याद कुछ और रहता नहीं एक बस आपके याद आने के बाद तो दोस्तो इस गाने के मैंने आपको ज़ादे तर जितने भी सीन है वह दिखाने का पूरा प्रयास किया है इस वीडियो के अंदर में और अब मैं दोस्तो आपको सबाज मुवी है जो कि अनिल कपूर जी की है तो उसकी location में आपको इस video के अंदर में दिखाने वाला हूँ basically film के अंदर में एक गाना आता है तेरा साथ है कितना प्यारा कम लगता है जीवन सारा तेरे मिलन की लगन में हमें आना पड़ेगा दुनिया में दुबारा दोस्तो वो गाना यहीं पर ही shoot हुआ था आप देख सकते हैं यहाँ इस जगह पर अनिल कपूर जी और डिमपल कपाडिया जी यहीं पर ही dance करते रहते हैं और इस जगह का scene नजर आता है यह देख सकते हैं आपको दोस्तो जितने भी scenes है वो मैं आपको दिखाने का परियास करूँगा इस वीडियो के माध्यम से और इस जगह पर आपको नजर आ रहे होंगे दिमपल कपाडिया जी और अनिल कपूर जी आप मैच कर सकते हैं जरना आपको नजर आ रहा होगा दोस्तो ये जो जरना है बिसेकली पाइकरा waterfall है और ये जो नदी है बिसेकली पाइकरा river है और इसी जगह पर कुछ दूरी पर यानि के 5-6 किलोमेटर के दूरी पर एक डैम इस्तित है जहां पर बिजली बनाई जाती है और पायकरा river के अंदर में ही वो डैम बना हुआ है यहां से 19 किलोमेटर की दूरी पर उटी शहर इस्तित है और नेलगरी की पहाड़ियों से होती हुई यह नदी आती है तो देखें कितना कूपसूरत नजारा है और इस वीडियो के माद्दम से जो भी मेरे से हो सकता था वो मैंने आपको बताने का परियास किया है और यह फिल्म की लोकेशन आपको कैसी लगी यह भी मुझे कॉमेंड में जरूर से बताईएगा और देख सकते हैं आप जहरना कितना कूपसूरत लग रहा है बड़ा ही अलग नज़र आ रहा है यहां का सीन आशा करता हूँ दोस्तों उमीद करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको जरूर से पसंद आई होगी दोस्तों इस वीडियो के अंदर में मैंने आपको जाबाज मुवी और नगिना मुवी की लोकेशन दिखाई है तो उमीद है कि आपको वीडियो जरूर से पसंद आई होगे, अगर वीडियो अच्छ लगे है तो वीडियो को लाइक करें, और चैनल पर यह दिया आप हमारे पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो ऐसे इंपरमेटिव वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को जरूर से सब्सक् कि एगा.